नमस्कार दोस्तों, जब भी हम बात करते हैं डेडिकेशन की या किसी बोल सकते हैं दृढ़ निश्चय, परसीवरेंस या पेशेंस की, तो जो क्रिकेट में नाम आता है उसका नाम आता है hanuma vihari। Hanuma vihari की कहानी तब से शुरू हुई थी सिडनी के टेस्ट में 2020-21 का दौरा था और सिडनी में थर्ड टेस्ट खेल रहे थे जब टीम इंडिया बहुत मुश्किल वाली स्थिति में आ रही थी और हारने वाले थे हम वो मैच। वहाँ से इन्होंने और अश्विन ने पारी खेली थी ड्रॉ कराने के लिए, मतलब खड़े रहे थे। इतनी बार इनको पीठ पे लगी, कभी हाथ पे लगी इनके, कभी इनके पैर पे लगी, तस से मस नहीं हुए। दूसरा इंसिडेंस, दूसरा इंसिडेंट, अ, हाल ही में हुआ इनके साथ कल, जब ये आंध्र प्रदेश की तरफ से खेल रहे थे। इनका हाथ fracture हो चुका है, लेकिन इसके बावजूद अपनी टीम को बचाने के लिए ये मैदान में गए और उन्होंने लेफ्ट हैंड से बैटिंग करी। तो ये काफ़ी एक तरीके से कह सकते हैं इंस्पायरिंग स्टोरी है कि कैसे आज के क्रिकेटर्स को कैसे भी हालात हो अपनी टीम के लिए उतरना चाहिए। तो ये लेसन हमें सिखाता है कि hanuma vihari से एक टाइप की एक इंस्पिरेशन और मोटिवेशन देता है अपने नेशन के लिए आगे खेलने के लिए। तो सल्यूट है ऐसे प्लेयर्स को और हाँ सलाम है ऐसे प्लेयर्स को, और अपना ये डेडिकेशन ऐसे ही जारी रखे और टीम इंडिया के लिए आगे तक खेलें। मिलते हैं आपसे अगली बार, टिल then good bye.